देखो, कक्षा ग्यारहवीं आर्ट्स की एनसीईआरटी बुक, क्लियर। हमारी बुक का नाम यहाँ पर क्या है? हमारी जो बुक है, हमारी बुक का नाम है भारतीय आर्थिक विकास। हमारी बुक का नाम क्या है? भारतीय आर्थिक विकास। हमारी बुक है भारतीय आर्थिक विकास वाली, हमारी क्या है यहाँ पर बुक है भारतीय आर्थिक विकास। बुक का नाम क्या है यहाँ पर आपका? भारतीय आर्थिक विकास। इसका हम कौन सा अध्याय पढ़ रहे हैं? इसका अध्याय पढ़ रहे हैं बेरोजगारी एवं निर्धनता। हम इसका कौन सा अध्याय पढ़ रहे हैं? बेरोजगारी एवं निर्धनता बाला हम यहाँ पर अध्याय पढ़ रहे हैं। और यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन यहाँ पर क्या है? हमारा यहाँ पर एक क्वेश्चन है और क्वेश्चन यहाँ पर हमारा क्या बन करके आया है? क्वेश्चन यहाँ पर बन के आया है, बेरोजगारी से क्या आशा है? सन 2019 में आ चुका है। बेरोजगारी से क्या आशा है? भारत में बेरोजगारी के कारणों का उल्लेख करो। और यह भारत देश में बेरोजगारी के चार कारण लिखी है। हम, मैं आपको आज बेरो, बेरोजगारी के बारे में पढ़ा रहा हूँ। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्या है हमारा आज? बेरोजगारी। क्वेश्चन कैसे भी बन करके आए, आपका इसमें पूरा कॉन्सेप्ट मैं क्लियर करूंगा, इसको पूरा समझाऊंगा। बेरोजगारी, बेरोजगारी को यहाँ पर मैं आपको समझाऊंगा और पूरा अच्छे से यहाँ पर मैं आपका कॉन्सेप्ट पूरा क्लियर करूंगा और पूरे फोकस के साथ यहाँ पर मैं आपको समझाऊंगा, है ना। आपको बारीकी सुनना है पूरे ध्यान से। बेरोजगारी क्या होती है? बेरोजगारी का मतलब ये होता है कि कोई भी व्यक्ति जिस काम को करने के योग्य है, कोई व्यक्ति जिस काम को करने के योग्य है, अगर वह उस स्तर का काम ना कर पाए, है ना। मान के चलो कि कोई इंसान इंजीनियर है, वो सो, है ना, कोई इंसान क्या है? इंजीनियर है। कोई डॉक्टर है, वो क्या है? डॉक्टर है। अब उसकी योग्यता कितनी है? उसकी योग्यता है कि वो लोगों को इलाज कर सकता है और बदले में पैसा कमा सकता है, है ना। तो उसकी सैलरी कम से कम एक लाख रुपए प्रति महीने होना चाहिए। लेकिन नौकरी ना लग पाने के कारण वो घर पे खाली बैठा है। वो काम कर रहा है क्या? वो काम नहीं कर रहा है, है ना। वो घर पे खाली बैठा है, उसको काम मिल रहा है क्या? नहीं मिल रहा है। तो उसको हम क्या बोलेंगे? बेरोजगारी बोलेंगे। क्या बोलेंगे इसको हम? बेरोजगारी बोलेंगे। या किसी इंसान की हैसियत है कि वो दो लाख रुपए प्रति महीने का कमाए, है ना, कि नौकरी मिले, लेकिन उसको नौकरी मिल रही है पचास हज़ार रुपये प्रति महीने वाली, तो वो भी बेरोजगार कहलाएगा। मतलब जो इंसान जिस काम को करने के योग्य है, अगर उसको वो काम करने को ना मिल पाए या उससे निचले स्तर का काम वो करे, तो वो क्या कहलाती है? एक प्रकार की बेरोजगारी कहलाती है। देखो बेरोजगारी क्या होती है।
बेरोजगारी देखो, बेरोजगारी करते हैं, देखो बेरोजगारी परिभाषा जो इसमें लिखी हुई है, बेरोजगारी किसको बोलते हैं? जब कोई व्यक्ति कार्य करने की योग्यता भी रख रहा है, कोई व्यक्ति मान के चलो जैसे आप लोग हो गए फिर मैं हो गया, कोई व्यक्ति कार्य करने की योग्यता भी रख रहा है, वो इस वो इस लायक है कि वो काम को कर सकता है, कार्य करने की योग्यता भी रखता है और इच्छा भी रखता है, है ना। पेज नंबर 218 शिवलाल गाइड का, है ना, है ना, मिल गया पेज नंबर 218, है ना। जब कोई व्यक्ति कार्य करने की इच्छा भी रखता है और कार्य करने की योग्यता भी रखता है, है ना, उसके अंदर इच्छा भी है कि मैं काम करना चाहता हूँ, उसके अंदर योग्यता भी है कि मैं काम करना कर सकता हूँ, परंतु उसको कार्य मिल पा रहा है क्या? नहीं मिल पा रहा है। आपके अंदर योग्यता है, आपके अंदर सामर्थ्य है, आपकी इच्छा भी है, लेकिन फिर भी आप दर दर की ठोकरें खा रहे हो, कहीं नौकरी मिल रही क्या? नहीं मिल रही है, है ना कि नहीं, परंतु उसको कार्य नहीं मिल पाता है, इसी को बेरोजगारी कहते हैं। पढ़ाई लिखाई कर ली, खूब सारा पढ़ ली है ना, अब योग्यता भी है और लेकिन जॉब नहीं लग पा रही, तो मतलब क्या घर पे बेरोजगार बैठे, खाली बैठे, इसको हम क्या कहते हैं? इसी को हम बेरोजगारी कहते हैं। अतः बेरोजगारी से आशय ऐसी स्थिति से है जिसमें एक राष्ट्र के उन सभी लोगों को कार्य उपलब्ध नहीं करा पाते जो कार्य करने इच्छुक हो। भारत देश में बेरोजगारी बहुत है। भारत देश में कई लोग मिल जाएंगे आपको जो बिल्कुल कार्य करने के योग्य भी है, कार्य करने के क्या है वो योग्य है, और काम को करने की अपने अंदर इच्छा भी रखते हैं, कार्य करने के योग्य भी और कार्य करने की इच्छा भी रखते हैं, लेकिन फिर भी उनको काम नहीं मिल पा रहा है। तो जब कोई भी देश, कोई भी देश, जैसे कि अपना भारत देश हो गया, अपनी इंडिया की जो कंट्री हो गई है ना, कोई भी देश, जब अपना भारत देश हो गया है ना, कोई भी देश, कोई भी देश अगर, कोई भी देश अगर उसके देश के अंदर जो लोग हैं अपने देश के अंदर के लोगों को उचित रोजगार ना दे पाए, मतलब कि जो काम करने इच्छुक है उनको रोजगार ना दे पाए, तो इसी को हम क्या कहते हैं? बेरोजगारी कहते हैं। इसको हम क्या कहते हैं? बेरोजगारी कहते हैं। अब बेरोजगारी के कारण क्या है? भारत देश में इतनी बेरोजगारी आई तो क्यों आई? क्या कारण है कि भारत देश में इतनी बेरोजगारी व्याप्त है? क्या रीजन है कि भारत देश में क्या व्याप्त है? बेरोजगारी व्याप्त है। तो बेरोजगारी की समस्या के प्रमुख कारण निम्नलिखित है। पहला, जनसंख्या में भारी वृद्धि। पहला कारण क्या है? जनसंख्या में भारी वृद्धि। अब भारत देश, जिस देश की जनसंख्या कम रहेगी, अगर देश में अगर जनसंख्या कम है, मान के चलो अगर देश में दो ही लाख लोग रहते हैं, तो भैया देश में जनसंख्या कम है तो भैया अपन सबको काम दे सकते हैं, है ना कि नहीं? आ रहा समझ में? देश में जनसंख्या कम रहती तो अपन सबको काम दे सकते थे, सबको रोजगार दे देते। अब देश की जनसंख्या 135 करोड़ और हर साल नए बच्चे जन्म ले रहे हैं, है ना कि नहीं? जनसंख्या बढ़ते ही जा रही, बढ़ते ही जा रही, बढ़ते जा रही। अब इतनी अधिक मात्रा में जनसंख्या बढ़ती चली जाएगी, इतनी अधिक मात्रा में इतनी अधिक मात्रा में क्या होती जाएगी, जनसंख्या बढ़ती चली जाएगी। जब जनसंख्या बढ़ती चली जाएगी, बढ़ती चली जाएगी, बढ़ती चली जाएगी, तो हर इंसान को सरकार काम दे पाएगी क्या? नहीं। फिर व्यक्ति को अपना काम खुद ढूंढना पड़ेगा, उसको खुद बिजनेस चालू करना पड़ेगा और सही भी यार बिजनेस करके इंसान अरबपति बन सकता है, है ना ये नहीं, है ना, या फिर जॉब के पीछे से तैयारी करना पड़ेगा। क्लियर है? तो बेरोजगार इस, है ना, जनसंख्या वृद्धि हो रही है, जनसंख्या में क्या हो रही है, वृद्धि हो रही है। तो जनसंख्या बढ़ने के कारण क्या हो रही है, भारत देश की ज, है ना, 2011 में भारत की जनसंख्या एक अरब इक्कीस करोड़ से भी अधिक हो गई, मतलब 121 करोड़, अब तो 135 करोड़ हो गई है। और हर साल, हर साल एक दशमलव पचास करोड़ की वृद्धि हो रही है। मतलब हर साल कितने लोग जन्म ले रहे हैं, एक दशमलव पचास करोड़ लोग जन्म ले रहे हैं हर साल। और दूसरे देश में इतना नहीं है। इसका रीज़न क्या है, भारत देश की जो जलवायु वो बहुत ज़्यादा गर्म है। जलवायु गर्म होने के कारण क्या होता है कि जल्दी शादी हो जाती है और मतलब जनसंख्या बहुत तेज़ी के साथ क्या होती आती, बढ़ती चली जाती है। और हर साल एक दशमलव पचास करोड़, है ना, मतलब तो ये बेरोजगारी का सबसे बड़ा कारण है। किसका कारण है? बेरोजगारी का सबसे बड़ा कारण है। दूसरा, प्राचीन उद्योगों का अंत। पहले भारत देश में इतने प्रकार के उद्योग धंधे चलते थे, है ना, कई कई किस इंसान के अंदर कई प्रकार की कलाएं होती थी। कोई हाथी दांत से सुंदर आभूषण बना रहा तो कोई कुछ बना रहा है, कोई मसाले बना रहा है, और सब अपना व्यापार करते थे, है ना। और विदेश में अपन सामान बेच के आते थे, वहाँ से पैसा कमा के लेके आते थे। लेकिन अंग्रेज सरकार ने पहले के जितने भी छोटे मोटे उद्योग धंधे थे, कुटीर उद्योग थे, सबको क्या कर दिया, तबाह कर दिया। अब इंसान के पास कुछ काम धंधे करने के लिए बचे क्या? नहीं बचे। तो मजबूरी में इंसान कैसा हो गया, बेरोजगार हो गया। तीसरा यहाँ पर आपका यह है आर्थिक विकास की मंद गति। भारत देश का जो आर्थिक विकास है, आर्थिक विकास उतनी तेजी से नहीं हो पाया, है ना। भारत देश में तो इतने प्रकार के कारखाने, इतनी सारी चीज़ है कि पूछो मत, है ना। अगर सही तरीके से यदि सर, सही तरीके से यदि बिजनेस, यहाँ पर इतनी फैक्ट्रियाँ खुल सकती जितनी कोई देश में नहीं खुल सकती। भारत देश में इतने प्राकृतिक संसाधन है, उसका उचित प्रकार से उपयोग करेंगे ना तो देश सीधे विकसित बन जाएगा, बन जाएगा। लेकिन क्या हुआ देखो, यद्यपि भारत में प्राकृतिक संसाधनों की तो विलुप्तता है, पेज नंबर 225 शिवलाल की गाइड का मिल गया ना, पेज नंबर 225। यद्यपि भारत में क्या है देखो, भारत में प्राकृतिक संसाधन की विलुप्तता है, है ना। भारत देश में इतना प्राकृतिक संसाधन है, इतना प्राकृतिक संसाधन है कि आप सोच भी नहीं सकते कि कितना प्राकृतिक संसाधन है, लेकिन इनका उचित प्रकार से उपयोग नहीं हो पा रहा है। इनके सही प्रकार से उपयोग हो पा रहा है क्या? नहीं हो पा रहा है। जिससे अब भैया उपयोग नहीं हो पा रहा है, कोई फैक्ट्री नहीं डल पा रही है, तो उससे क्या हो रहा है भैया, रोजगार के अवसरों की का विस्तार हो पा रहा है क्या? नहीं हो पा रहा है। क्लियर? और इससे देश में बेरोजगारी की समस्या बनी हुई है। सोच करके देखो, अगर जितने जितने प्रकार के जंगल जड़ी बूटी अगर सबके बिल्कुल फैक्ट्री लग जाए, कारखाने लग जाए, अधिक मात्रा में उत्पादन होने लग जाए, तो कितने सारे लोग को नौकरी नहीं मिल सकती। जैसे रामदेव बाबा, रामदेव बाबा ने कंपनी खोला, मुकेश अंबानी ने कंपनी खोला, रतन टाटा ने कंपनी खोले, इनकी कंपनी में कितने सारे लोग काम नहीं करते। ऐसे अगर कई प्रकार के उद्योगपति बन जाए डॉक्टर कलाम साहब ने बोले कि देश की जनता को, है ना, मतलब कि उद्योगपति बनना पड़ेगा, तभी देश की गरीबी का क्या होगा, अंत होगा। अगला है देश में पूंजी का अभाव। देश में पूंजी का अभाव, भारत देश के जितने भी लोग हैं ना, उनके पास बिजनेस खोलने के लिए पूंजी नहीं होती है, उनके पास बिजनेस खोलने के लिए, कोई फैक्ट्री खोलने के लिए पैसे नहीं होते। तो पूंजी के अभाव होने के कारण भी देश के लोगों को रोजगार नहीं मिल पाता है और बेरोजगारी क्या बनी हुई है, बहुत बड़ी समस्या बनी हुई है। अगला है आपका त्रुटिपूर्ण आर्थिक नियोजन। क्या है आपका? त्रुटिपूर्ण। त्रुटिपूर्ण का मतलब होता है दोषपूर्ण आर्थिक नियोजन। उन्नीस सौ इक्यावन से, कब से? उन्नीस सौ इक्यावन से आर्थिक विकास हेतु नियोजन की नीति अपनाई गई है। अब भारत देश की जो सरकार है वो देश में रोजगार बढ़ाने के लिए कई प्रकार का पैसे खर्च करती है और आर्थिक नियोजन की कंडीशन लेकर के आती है, लेकिन सरकार कुछ भी उटपटांग टाइप की नीति खोलती है, है ना, जिससे सही प्रकार से देश का विकास हो पाता है क्या नहीं हो पाता है। यदि सरकार सही तरीके से फैक्ट्री डाले, सरकार सही तरीके से यदि कुछ डाले तो आराम से बिल्कुल लोगों को रोजगार मिल सकता है, लेकिन सरकार उचित प्रकार से आर्थिक नियोजन नहीं करती है। अगला, या यंत्रीकरण एवं अभिनवीकरण। पहले क्या होता था कि पहले जितने भी प्रकार के यंत्र आ रहे हैं, जितने प्रकार की मशीन आ रही है, तो यंत्रों के आने से और मशीनों के आने से क्या होता है कि जब यंत्र आते हैं और मशीन आते हैं तो यंत्रों के आने से और मशीनों को आने से आप पर आपका ये होता है कि आप सोच करके देखो कि पहले क्या होता था कि पहले ट्रैक्टर नहीं था, पहले खेत में ट्रैक्टर था क्या? नहीं था। जब ट्रैक्टर नहीं था तो इंसान लोग क्या करते थे, मशीन और सिंचाई करने की बहुत सारी प्रणालियाँ भी नहीं थी, नहीं थी तो इंसान लोग क्या करते थे, लोग बाग भैया मजदूरों को रखते थे और उनसे काम करवाते थे और उनको बदले में पैसे देते थे। तो मजदूरों का रोजगार लगा हुआ था कि भैया खेत में जाएंगे, उनके यहाँ काम करेंगे, बदले में निंदाई गुड़ाई करेंगे और पैसा कमा करके लेके आएंगे। उन लोग को रोजगार मिलता था, उन लोग का काम धंधा चलता था। एक लोहार है, अब लोहार क्या करता था भैया, लोहार अपने गांव में लोहे की वस्तुएं, औजारों को ठीक करता था, कुदाली बनाता था, कई प्रकार के बेंच बनाता था, सब कुछ बनाता था और उसका रोज की रोजी रोटी उससे चलती थी, उसको उससे क्या मिलता था, रोजगार मिलता था। लेकिन क्या हुआ, जैसे ही यंत्रीकरण हुआ और मशीनीकरण हुआ, यंत्रीकरण का मतलब ये होता है कई प्रकार के यंत्र आए, मशीनीकरण का मतलब ये होता है कई प्रकार की क्या आई, मशीनें आई। अब ट्रैक्टर आ गया, अब जब ट्रैक्टर आ गया तो इंसान ट्रैक्टर ने जर्रे में बिल्कुल खेत की बिल्कुल जुताई कर डाला। आया समझ में आप लोग को, है ना। कई प्रकार की मशीन कारखाने आए, उन्हें खटाखट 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 बिल्कुल बेंच निकाल के लेके आते। सोफा सेट पहले बड़ा ही होता था, वहाँ से ठोक ठाक के सोफा सेट बनाता था, अपन उसको पैसे देते थे। लेकिन अब अपन सोफा सेट कहाँ से खरीदते हैं, मार्केट से खरीद लेते बने बनाए, और वो कहाँ से निकल करके आ रहा है, फैक्ट्री से निकल करके आ रहा है। तो इन लोग का रोजगार छिन गया। अब इस प्रकार से जितने प्रकार के नई प्रकार की नई नई मशीनें आ रही है तो देश के लोगों को रोजगार मिल पा रहा है क्या, नहीं मिल पा रहा है, जिससे देश के लोग लोग क्या होते जा रहे हैं, बेरोजगार होते जा रहे हैं।
अगला है आपका संपत्ति का आसा, संपत्ति का असमान वितरण। कई कई लोगों के पास देखो तो 500 एकड़ जमीन है, कई लोगों के पास हजार हजार एकड़ जमीन है, कब्जा करते जा रहा है, और कई लोगों के पास रहने के लिए घर नहीं है। संपत्ति का असमान क्या है यहाँ पर वितरण है। इस कारण से क्या हो रहा है, इस कारण से क्या हो रहा है भैया, लोगों को रोजगार नहीं मिल पा रहा है। अगला कारण है बेरोजगारी का दोषपूर्ण शिक्षा प्रणाली। क्या है? दोषपूर्ण शिक्षा प्रणाली। मतलब अपने भारत देश की जो शिक्षा प्रणाली है ये कैसी है? दोषपूर्ण है। इसमें कई प्रकार की कमियां हैं। देखो यहाँ पर लिखा है देश में प्रचलित अभी जो एजुकेशन जो सिस्टम है ना वो बहुत ज़्यादा क्या है, दोषपूर्ण है। ये व्यवसाय प्रधान नहीं है। भारत देश में क्या होता है कि अपन लोग जितने भी पढ़ते हैं, दस भी पढ़ लेंगे, बारहवीं पढ़ लेंगे, बीएससी कर लेंगे, एमकॉम कर लेंगे, सब कुछ कर लेंगे, लेकिन ये व्यवसाय प्रधान नहीं है। हर इंसान पढ़ने लिखने के बाद किसके पीछे भागता है? नौकरी के पीछे भागता है। अब नौकरी के पीछे भाग रहा है, नौकरी के पीछे भाग रहा है, तीस साल के हो गए, पैंतीस साल के हो गए, नौकरी नहीं लग रही है, घर पे नल्ले बैठे हैं, मतलब काम धंधा कर पा रहा है क्या? नहीं कर रहा है, है ना, बेरोजगार बैठे है ना, घर में कैसे बैठे? बेरोजगार बैठे, काम धंधा है क्या? नहीं है। कोई आया मेहमान, अच्छा लड़का क्या करता है बताइए तो, लड़का क्या करता है, है ना, लड़का भैया कलेक्टर की तैयारी कर रहा है, तैयारी कर रहा है ना।
झूठ झूठ बोल देते हैं।
अब इंसान तीस साल का हो गया, पैंतीस साल का हो गया, उसकी नौकरी लग रही है क्या नहीं लग रही है, घर में खाली बैठा है। कारण क्या है कि शिक्षा पद्धति ऐसी है कि वो सिर्फ किसके क्या प्रदान करती है, नौकरी प्रदान करती है, व्यवसाय प्रधान है क्या नहीं है। जबकि एजुकेशन सिस्टम में ये चीज़ तो पढ़ाओ, ये चीज़ बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है, लेकिन साथ साथ एक विषय और जोड़ो, उसमें इंसान को बिजनेस करना सिखाओ कि आप कैसे, आप दस साल के हो, आप बारह साल के हो, आप चौदह साल के हो, आप लड़का हो, आप लड़की हो, आप कुछ भी हो, आप कैसे कोई भी छोटा मोटा बिजनेस करके खुद पैसा कमाना सीख सकते हो। क्या नहीं सीख सकते क्या? अभी कई लड़की लोग पंद्रह पंद्रह साल की है, बता रहा हूँ छिंदवाड़ा में एक मेरे मेरे रिलेशन में है, है ना, है ना, है ना, मेरी कोई लगती भी है वो, है ना, तो वो लड़की मात्र पंद्रह साल की है और पंद्रह साल की है, और वो क्या कर रही है मालूम है, वो आलू के पापड़ बनाती है और उसको पैकेट में भर के बेचती है, और महीने का मालूम कितना कमा रही है वो, है ना, महीने का वो बता रहा हूँ पच्चीस से तीस हज़ार रुपये महीने कमा रही है, जितनी लोग बाकी पेमेंट नहीं है। तो ये चीज़ इंसान को सिखाना चाहिए इसके साथ साथ भी, है ना। वर्तमान शिक्षा प्रणाली केवल लिपिक वर्ग है। इंसान क्या सोचता है कि भैया हम अच्छा पढ़े लिखे, उसके बाद फिर कोई टन्न की नौकरी करे, हराम का बैठ के खाए, है ना, ये सोचता है, काम करना सोचता कि नहीं। और इंसान पढ़ने लिखने के बाद फिर छोटा सुनना, और इंसान पढ़ने लिखने के बाद फिर छोटे मोटे काम करने में शर्माता है, मैं पढ़ा लिखा हूँ इतना रईस, वो पढ़ा लिखा करूँगा, छोटा मोटा काम करूँगा क्या, मैं नहीं करता, ऐसा बोलता है इंसान, है ना। जबकि ऐसा नहीं है, पे-, पैसा नहीं है ना, छोटे छोटा काम भी करने को मिल जाएगा, करना जरूरी है, है नहीं कि नहीं। भीख मांगने से अच्छा है काम करो, घर में खाली बैठने से अच्छा है कुछ ना कुछ करो, साथ साथ तैयारी तो करो, पढ़ाई, अरे पढ़ाई की तैयारी भी करो, नौकरी की तैयारी भी करो, बहुत ज़रूरी है, पढ़ाई बहुत ज़रूरी है, लेकिन साथ साथ ये भी करो, हर चीज़ आना चाहिए, है ना कि नहीं। और पैसा कमाना बहुत आसान है, इसके ऊपर कई सारे लोगों ने मालूम कई किताबें लिख डाले, बिजनेस कैसे शुरू करें, बिना एक भी रुपये लगाए आप करोड़ों का एम्पायर खड़ा कर सकते हो। संदीप महेश्वरी सर को यूट्यूब पे देखना, उनमें उनने बहुत सारी चीज़ बताए है ना। अगला है अन्य कारण। देश में अन्य कई प्रकार के कारण है जिस कारण क्या है बेरोजगारी की समस्या बनी हुई है। पेपर में आएगा बेरोजगारी के ऊपर लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, समझ ली हो ना, घर पे जाके पढ़ना भी आप लोग को पड़ेगा। क्लियर है ऐसा। अब बेरोजगारी को दूर करने के उपाय, अब बेरोजगारी दूर कैसे हो सकती सोचो। अब बेरोजगारी दूर करने के उपाय, पेपर में क्वेश्चन आ सकता है, बेरोजगारी को दूर करने के उपाय लिखिए। तो पहला, बेरोजगारी को दूर करने के निम्नलिखित कदम उठाए जा सकते हैं। पहला कदम, लघु और मझोले उद्योग को निजी उद्योग में विकसित किया जाए। जो छोटे छोटे जो उद्योग है, लघु उद्योग, छोटी छोटी फैक्ट्री, अगर सरकार सोच के देखो, अगर भारत देश के जितने भी लोग हैं, अगर सब लोग यदि छोटे छोटे उद्योग करने लग जाए अपने गांव में, अब मान के चलो कि अपने ही अपना जो शहर है, अपने ही शहर में, अपने गांव में कोई आप में से कोई इंसान ने क्या कर लिया, आप में से कोई इंसान ने रेस्टोरेंट खोल लिया, आप में से कोई इंसान ने कुछ खोल लिया, छोटे छोटे उद्योग खोल लिए, अगरबत्ती बनाने का कारखाना खोल लिए, कुछ भी खोल लिए, या आपने यदि छोटे छोटे उद्योग खोल लिए तो इससे क्या फ़ायदा मिलेगा? अगर आप छोटे छोटे उद्योग खोल लोगे, खोल सकते हो तो आपको फ़ायदा होगा, आपको रोजगार मिल जाएगा, आप अच्छा महीने का दस बीस लाख कमा सकते हो। अगरबत्ती बनाने कारखाना खोल लिए, पता है भैया कि हर इंसान अगरबत्ती खरीदता ही है, भगवान को लगाता ही है, है नहीं कि नहीं? कई लोग हैं, है ना, खोल सकते, कुछ भी खोल सकते, कुछ भी बनाना, बिजनेस कुछ नहीं है, वस्तु को बनाओ। और किसी इंसान को कोई चीज़ की ज़रूरत है, किसी इंसान को छिंदवाड़ा जाना है अर्जेंट में, आपने उसको छिंदवाड़ा पहुंचा दी, बदले में पैसे ले लिए, या आपका ट्रांसपोर्ट का बिजनेस चालू हो गया, है ना कि नहीं? ऐसा रहता है। ये तो आपका क्या है, बिजनेस है, व्यापार है। तो ये चीज़ सरकार इस पे काम करे तो बेरोजगारी दूर हो सकती है। दूसरा, तालाब। अब आपके यहाँ पास ज़मीन है, एक एकड़ ज़मीन है, आपने क्या आपने जेसीबी बुलवाए और अच्छा गड्ढा खुदवा दिए। लोग आपको पागल बोलेंगे, साला कैसा पागल है, खेती बाड़ी करना चाहिए तो भैया क्या कर रहा है, गड्ढा खुदवा रहा है। अब आपने वहाँ लेकर पूरा पानी जाके भर दिए, सीमेंटेड करवा करके, और वहाँ मछली लेकर के आए, मछली पालना शुरू कर दिए, अच्छा सारा बोरी बोरी में लेकर के आए, मछली को चारा खिलाना शुरू कर दिए। अब अच्छी सारी तालाब में इतनी सारी मछली हो गई है ना, तुम जा रहे हो बिल्कुल तुम्हारे खाने के लिए हो रही है। अब मछली अच्छी बड़ी हुई, तुमने ले जाया मछली बेचना शुरू कर दिए, इंसान मछली खाते ही है, बिल्कुल लाखों रुपए का बिजनेस चालू हो गया, लाखों रुपए बिजनेस चालू हो गया है। घर में कोई भी छोटी मोटी दुकान है, लोगों की समस्या का समाधान करना, आपने इंसान की समस्या का समाधान कर दी, बदले में पैसे ले लिए, ये आपका बिजनेस है। स्कूल है, स्कूल में सब लोग क्या खाते भी है, चॉकलेट खाते, कुरकुरे खाते, आपने एक दो बैग ले जाना चालू कर दिए, एक बैग में बिल्कुल चॉकलेट भरना शुरू कर दिए, और स्कूल में छुट्टी हो रही है, अच्छा चॉकलेट खरीदना है, मैं से खरीदो, मैं से खरीदो, चॉकलेट भरना शुरू कर दी, वहीं से आपका बिजनेस चालू हो गया है। अब खाते तो है सब लोग चॉकलेट, है ना कि नहीं?
है ना? <laughs> ऐसा रहता है। अब मेरी कोचिंग मान चलो अच्छे अच्छे अगर मेरी कोचिंग 500 बच्चे हो गए, अब सब लोग क्या खरीदते, किताब खरीदते ही है। मैंने बोला कि अब तुम बाहर से किताब मत खरीदो, पूरी किताब तुमको मैं उपलब्ध करवा रहा हूँ उसी रेट पे जो रेट पे मार्केट में मिल रही है, बच्चे में से खरीदेंगे ना, है ना ये नहीं। ये मेरा बिजनेस चालू हो गया, उनकी समस्या का समाधान हो गया। इन लोगों को परासी जाना पड़ रहा गाइड खरीदने के लिए, जो गाइड परासी में खरीद के लेकर के आ रहा हूँ मैं तुमको यहीं उपलब्ध करा रहा हूँ, ये हो गया, ये बिजनेस चालू हो जाता है। कोई बड़ा काम है क्या? नहीं है। तो देखो भूमिहीन लोगों को है ना जीविका लगा करके दिया जाए। देखो अगला, बंजर और खाली भूमि में, किस पे? बंजर और खाली भूमि पर फलदार वृक्षों का रोपण करो और प्रति है ना लोगों को दिया जाए। इस प्रकार से कई प्रकार के होते हैं, आप बेरोजगारी को दूर कर सकते हो। समझ में आ गया आपको? चलो जल्दी पढ़ो उसको एक बार, एक रीडिंग करो।